omshanti. 10 सितंबर के श्रोताओं का स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, अकाल तख्त और दिल तख्त पर बैठ सदा श्रेष्ठ कर्म करने वाले कर्मयोगी भव। अकाल तख्त हो गया ये हमारा आत्माओं का अकाल तख्त, जहाँ पर अकाल आत्मा इस शरीर के ब्रकोटी के तख्त पर बैठ करके अपना कर्म कर रही है, और परमात्मा का अकाल तख्त हो गया परम धाम ब्रह्मलोक, जहाँ पर उनका तख्त है, जहाँ पर वो विराजमान है और जहाँ से इस नाटक को देखते हैं। तो इस समय आप सभी बच्चों को दो तख्त मिलते हैं, एक अकाल तख्त ये है, दूसरा दिल तख्त। तो दिल तख्त क्या हो गया? परमात्मा के दिल के अंदर अपना तख्त, मतलब वहाँ पर अपनी जगह बनाना। लेकिन तख्त पर वही बैठता है जिसका राज्य होता है। तो कहते हैं ना, राजा बच्चा मेरा, तो परमात्मा भी अगर हमें राजा बच्चा कहें, मतलब कि उनके दिल के ऊपर राज करने वाले हम। जब अकाल तख्त नशीन हैं तो स्वराज्य अधिकारी हैं। जब अकाल तख्त नशीन मतलब मैं आत्मा अपने तख्त पर बैठ करके आँखों से, कान, मुख, नाक, त्वचा, हाथ, पैर से जो पवित्र कर्म सोच कर समझ के करना चाहूँ वही हो, ये मुझे धोखा न दे पांच कर्म इंद्रियां। जब अकाल तख्त नशीन है तो स्वराज्य अधिकारी हैं, स्व के ऊपर राज्य, मन बुद्धि के ऊपर राज्य, संस्कार और इनके ऊपर भी राज्य। और बाप के दिल तख्त नशीन है तो बाप के वर्से के अधिकारी हैं। परमात्मा पिता एक पिता हैं जो कि परमात्मा हैं, वो हमें स्वर्ग की बादशाही तभी देंगे जब हम उनके अनुसार चल रहे हों, जब हम पवित्रता में रह रहे हों, आत्मिक भाव से हर आत्मा को उनका पाठ बजाते हुए, साक्षी होकर के देखते हुए, बिना परेशान हुए, बिना क्रोधित हुए, बिना अहंकार में आए, बिना चिड़चिड़े हुए हम आगे बढ़ते चलें। और ये समझें कि हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, वो उतरती कला, हम चढ़ती कला। तो परमात्मा हमें चढ़ती कला में ले जाने के लिए आए हैं और हमें ये सारे टेस्ट पेपर फेस करने हैं। जब अकाल तख्त नशीन है तो स्वराज्य अधिकारी हैं, और बाप के दिल तख्त नशीन है तो बाप के वर्से के अधिकारी हैं, जो कि है सुख, शांति, प्रेम, आनंद, शक्ति और स्वर्ग में जाना, जिसमें राज्य भाग्य सब आ जाता है। कर्मयोगी अर्थात दोनों तख्त नशीन, खुद पे भी कंट्रोल और परमात्मा के दिल में बैठने वाला। ऐसी तख्त नशीन आत्मा का हर कर्म श्रेष्ठ होता है, क्योंकि सब कर्म इंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर रहती हैं। सर्व कर्म इंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर रहती हैं, इसलिए हमारा हर कर्म श्रेष्ठ होता है। omshanti.